मांगरोल में तीन दिवसीय प्रशिक्षण का दूसरा दिन। फिरोज खान, baran. मांगरोल पंचायत समिति में तीन दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला में द्वितीय दिवस में विकास अधिकारी राधेश्याम भील ने उपस्थित जनप्रतिनिधियों, ग्राम विकास अधिकारियों आदि को ग्राम पंचायत में प्राप्त सरकार से अनुदान राज्य वित्त आयोग षष्ठम की गाइडलाइन के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई, जिसमें पंचायत क्षेत्र में करवाए जाने वाले कार्यों के बारे में जानकारी दी गई। पंचायत में आप ही ग्राम सॉफ्टवेयर पर अपलोड करके बिना मजदूरों की एमआर से संपूर्ण वर्ष भर साठ लाख तक कार्य करवा सकते हैं। पंचायत क्षेत्र में सफाई व्यवस्था, स्वच्छता पर, पेयजल व्यवस्था, बिजली बिल, पर्यावरण पर, सार्वजनिक कार्यों आदि पर स्वीकृत कर खर्च कर सकते हैं। प्रकाश व्यवस्था, चारागाह विकास, तारपेशी, पुस्तकालयों, खिलाड़ियों के लिए खेल सामग्री, एक लाख तक के सामानों को एक वर्ष में कोटेशन के आधार पर जीपीडीपी में शामिल करने पर ही खर्च कर सकते हैं। पंचायत क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के शिविर लगाकर एक लाख तक कार्य करवा सकते हैं। स्कूलों में कक्षा कक्ष निर्माण, पंचायत भवन चार दीवारी निर्माण, पेयजलापूर्ति, फर्नीचर खरीद, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, युवा कौशल सम्मेलन, खेलकूद प्रतियोगिता, खेल सामग्री, चारागाह विकास में फलदार वृक्ष लगाकर निजी आय बढ़ाना, अंबेडकर भवन बनाना आदि कार्य करवाए जा सकते हैं। इसी तरह पंद्रह वित्त आयोग में टाइड फंड की गाइडलाइन, अनटाइड फंड में करवाए जाने वाले कार्यों की विस्तार से जानकारी दी गई। प्रशिक्षण कार्यशाला में अतिरिक्त विकास अधिकारी जुगल किशोर अजमेरा ने भी पंचायत राज नियम कानूनों की जानकारी प्रस्तुत की गई। उन्होंने ने पंचायत क्षेत्र में आबादी में दिए जाने वाले आवास या पट्टों को कौन से नियम में देने की जानकारी दी गई। महिला बाल विकास विभाग की सुपरवाइजर ने भी महिला बाल विकास विभाग के माध्यम से चलने वाली योजनाओं की जानकारी दी गई। इस अवसर पर विकास अधिकारी राधेश्याम भील, प्रधान साहिबा चंद्रकांता मीना, अतिरिक्त विकास अधिकारी जुगल किशोर अजमेरा, एसबीएम ब्लॉक प्रभारी जमा लुदीन, नरेगा योजना के लेखाकार महेंद्र शर्मा, लेखाकार विजय मीना, सरपंच लखन मीना, बाबूलाल चंदेल, घनश्याम गजरिया, भुवनेश मीना, नंदलाल मीना, विक्रम सिंह चौधरी, तिसाया पंचायत सरपंच, माल बम्बोरी सरपंच, किशनपुरा सरपंच, रायथल सरपंच, ग्राम विकास अधिकारी अल्लानूर अंसारी, राजाराम मीना, ओम प्रकाश नागर, रमेश चंद्र नागर, ब्रजमोहन सुमन, पुष्पेंद्र सिंह, दिनेश बैरवा, देवेंद्र सुजड़िया, आवास प्रभारी नितिन, संस्थापना प्रशासनिक अधिकारी राजकुमार शर्मा सहित साढ़े तीन दर्जन संभागियों ने भाग लिया।